हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का doormat. इससे आप टेबल मैट भी बना सकते हैं, पूजा का आसन भी बना सकते हैं। और देखिए यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर से कली डाली हुई है, ऑरेंज कलर से ये इस तरह से डाली है और यहाँ पे ब्लू से डाली हुई है। तो इसमें पूरा जयपुरी लुक आ रहा है doormat में। आप इसको 35 फंदे का भी बना सकते हैं, 45 फंदे का भी बना सकते हैं। मैंने ये 25 फंदे का बनाया है। फंदे आपके ऐसे ही होने चाहिए। और देखिए यहाँ पे मैंने 9 नंबर सिलाई ली है और आप इसको साड़ी और चुन्नी से भी बना सकते हैं। मैंने वूल को डबल करके बनाया है। तो सबसे पहले देखिए मैं फंदे डालूंगी। फंदे बिल्कुल मैं सिंपल डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से फंदे ले सकते हैं। ये देखिए ऐसे 1 2 3 4 5 6 7, इस तरह से हम यहाँ पे 25 फंदे ले लेते हैं, 25 फंदे। ये देखिए यहाँ पे 25 फंदे मैंने ले लिए हैं, 25 फंदे। फर्स्ट रो में ही हम डिजाइन स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ से हम सेकंड कलर की बूल लगा लेंगे। तो 2 फंदे हम ब्लू कलर से बुनेंगे, 1 और 2। यहाँ पे आप चाहें तो इससे नॉट भी लगा सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ से बाकी इसके बाद हम देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। ये देखिए 15 फंदे हमने ऑरेंज बुने। अब देखिए हम यहाँ पे तीसरा कलर ऐड करेंगे। यहाँ से देखिए 1 2 3 4 5 6 और देखिए 7। 7 फंदे हमने बुने, एक बिना बुने छोड़ दिया, वूल को इधर किया और सलाई को पलट लिया। यहाँ से जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुनते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको देखिए यहाँ पे क्रॉस कराएंगे इस तरह से। इसके ऊपर से ये जाएगी ग्रीन वाली, नीचे से ऑरेंज वाली निकलेगी ऐसे। आगे लाए ऑरेंज को और यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह फंदे हमने बुने। अब देखिए हम ब्लू को आगे लाएंगे, इसको ऑरेंज को ऊपर से इसके कर देंगे और ये देखिए ये नीचे की साइड है तो इसको हम ऐसे आगे लाएंगे। दो फंदे हम ये ऑरेंज कलर से बुन लेंगे और देखिए इस फंदे को हम एक साइड से इधर से बुनेंगे, उधर से उतारेंगे। अब देखिए हम यहीं से सिलाई को पलट लेंगे ऐसे। देखिए अब देखिए ये वाली कली जो नीचे वाली है वो ऊपर के साइड आएगी, ब्लू वाले जो फंदे हैं उनको हम नीचे के साइड ले जाएंगे। तो यहाँ से देखिए इसको हमने उतार लिया और यहाँ से ये ब्लू कलर की वूल आगे लाई मैं इस तरह से। और देखिए ये एक फंदा बुना, अब दो हम और बुनेंगे ऑरेंज वाले, एक और दो, तो यहाँ पे चार फंदे हो गए इस तरह से। उसके बाद हम यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह फंदे बुनेंगे। अब देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे, देखिए इसके ऐसे ले आए, यहाँ से एक फंदा ऑरेंज वाला हमने ग्रीन कर लिया। तो देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे बुने, एक बिना बुने छोड़ दिया। पहले ऑरेंज छोड़ा, अब ग्रीन छोड़ दिया। यहीं से हमने सिलाई को पलट लिया। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बनाएंगे। ये देखिए इसको देखिए इसके ऊपर से ऐसे करेंगे, इसको आगे लाएंगे, यहाँ से ऑरेंज के ऑरेंज से बुनेंगे। इस तरह से देखिए। अब देखिए इसको हम पीछे कर देंगे, इसको आगे लाएंगे ब्लू कलर को ऐसे, और यहाँ पे चार फंदे हम ब्लू कलर से बुन लेंगे। ये देखिए, देखिए इधर से मैंने बना लिया, उल्टे तरफ से हम इसे उतार लेंगे। इसको उतार लिया, बूल इधर किया और देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, तीन फंदे हो गए। उसके बाद देखिए चार, पाँच, एक उतार लिया, छह हो गए। दो दो करके हमें ऑरेंज वाले में से इधर से लेते जाना है। और देखिए यहाँ से अब हम ऑरेंज से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे हो गए। अब हम एक फंदा ये ग्रीन से बुनेंगे और देखिए हमने ऐसे क्रॉस करा दिया इसको।
अब देखिए यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये फंदे सात ही रहेंगे। अभी एक फंदा छोड़ दिया, यहीं से हम पलट लेंगे। और देखिए इस तरह से यहाँ पे जो जैसा है उसको मैं वैसे ही बुनूंगी। ग्रीन है उसको ग्रीन, ऑरेंज है उसको ऑरेंज कलर से। और देखिए इसको इसके ऊपर से ऐसे खींच के थोड़ा सा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए इसको हम पीछे कर देंगे और ब्लू को आगे लाएंगे ऐसे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, ये देखिए। अब देखिए इसी तरीके से हम यहाँ से एक फंदा इधर ग्रीन लेते हुए, दो फंदा ब्लू करते हुए लास्ट के तीन फंदे रह जाएंगे जब हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए इस तरह से दो दो फंदे मैं इधर से नीचे की साइड लाई हूँ, एक एक फंदा ऊपर की साइड। सेंटर में हमारे पास तीन फंदे रह गए हैं। अब देखिए इस रो में हम एक फंदा उतारेंगे, बूल अपने तरफ, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और देखिए अब दो फंदे हम फिर से ब्लू से बना लेंगे, तो ये बारह फंदे हो गए। और एक फंदा हम ये ग्रीन से बनाएंगे ऐसे। ये देखिए अब देखिए यहाँ पे हमारे पास ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये देखिए सात बनाए। एक एक करके देखिए मैंने यहाँ पे छह फंदे छोड़ दिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। यहीं से हम पलट लेंगे इसको। अब देखिए जो जैसा कलर है उसको हम वैसे ही बना लेंगे इस रो में। ये देखिए ग्रीन को बना लिया मैंने। अब ग्रीन को हम पीछे कर देंगे, ब्लू को आगे लाएंगे, थोड़ा सा खींच के लाएंगे, नहीं तो यहाँ पे होल हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम इसको पूरी रो अब ब्लू कलर से ही बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए, अब देखिए ये वाली कली हाफ यहाँ तक बन गई है। अब देखिए हम इन फंदों को छोड़ेंगे, ब्लू वाले फंदे हैं, इनको हम दो दो करके छोड़ेंगे। और अगर आप नहीं छोड़ेंगे तो ये यहाँ पे इसकी शेप बिगड़ जाएगी, ये आपका कटोरी जैसा हो जाएगा और ये पूरा फैला हुआ नहीं आएगा। तो यहाँ से देखिए अब हम सिर्फ ब्लू वाले फंदे ही बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे बुने, एक उतार लिया तो दस हो गए, दो मैंने छोड़ दिए। यहीं से अब हम पलट लेंगे, देखिए इस तरह से। अब पूरी रो हम ऐसे ही उल्टा उल्टा दोनों तरफ से बुनते जाएंगे। इधर से आपको इस फंदे को ऐसे बनाना है, इधर से बनाना है, उल्टे तरफ से उतारना है। अब देखिए हम दो दो करके इन फंदों को भी छोड़ देते हैं लास्ट दो फंदे तक। ये देखिए यहाँ से दो दो करके मैंने ये यहाँ तक दो फंदे तक इनको छोड़ लिया है। अब देखिए हम यहाँ से ये देखिए एक फंदा उतारेंगे बूल अपनी तरफ, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये देखिए यहाँ पे दस फंदे हमने बुन लिए। अब देखिए हम यहाँ पे तीन फंदे ऑरेंज कलर से बुनेंगे। तो अब यहाँ से वापस इस तरह से कली बनेगी जैसी ये बनी हुई है। तो यहाँ से देखिए इसको हम ऐसे कर लेंगे ताकि यहाँ पे कोई होल ना रहे। देखिए दो ब्लू वाले ऑरेंज कर लिए मैंने और एक ग्रीन वाला, ये देखिए ये हो गया। अब हम यहाँ से ग्रीन कलर से बुनेंगे, इसको हम पहले ऐसे कर देंगे इधर को, उसके बाद बुनेंगे यहाँ से। देखिए एक, अब हम कली अंदर के साइड ले जाएंगे और देखिए छोटे वाले फंदों में से हम एक एक लेते जाएंगे। इधर से ये ऑरेंज होता जाएगा ग्रीन वाला, तो एक हमने ऑरेंज कर लिया। उसके बाद देखिए अब दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे ये लिए। देखिए यहाँ पे हम गैपिंग को भरते जाएंगे, तो इस फंदे को उठा के इस फंदे के साथ बना देंगे। तो यहाँ पे ये सात फंदे हो गए। इधर से मैंने एक ये वाला ग्रीन वाला ऑरेंज बना लिया, इधर से हमने छोटा वाला एक ऐड कर लिया। यहीं से अब हम पलट लेंगे इस तरह से।
यहाँ पे जो जैसा कलर है उसको हम वैसे ही बुनेंगे। ये देखिए, इसको हम ऐसे पीछे करेंगे, इसको आगे लाएंगे। तीन फंदे हम ऑरेंज से बना लेंगे। ये देखिए, उसके बाद हम देखिए ब्लू को आगे लाएंगे ऐसे। यहाँ से बाकी फंदे हम ब्लू कलर से ही बुनेंगे। ये देखिए, अब देखिए हम यहाँ से पलट लेंगे। अब दो दो फंदे हम ये ब्लू के ऑरेंज इधर से करेंगे, एक एक फंदा यहाँ से और एक फंदा यहाँ से इसमें ऐड करते जाएंगे। तो ये कली हमारी जो है अंदर के साइड जाएगी, ये ऊपर के साइड जाएगी। अब हम इसको उतार लेंगे बूल को अपने तरफ। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे मैंने बुने और देखिए आठ बुनने हैं इस तरह से। और ये इसको हम ऐसे करेंगे, यहाँ से हम ऑरेंज कलर से दो फंदे ब्लू वाले कर लेंगे। ये देखिए, दो, तीन, चार, पाँच और एक ग्रीन वाला ऑरेंज से बना लेंगे। छः, छः फंदे हो गए। अब देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बनाए। और देखिए यहाँ से अब हम फंदा उठाएंगे, एक यहाँ से और एक यहाँ से, दो फंदे उठाए, इस फंदे के साथ तीन का एक कर देंगे तो ये सात फंदे हो गए। यहीं से हम पलट लेंगे। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको हम पीछे करेंगे, ऑरेंज को आगे लाएंगे। ये देखिए, तो यहाँ से दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे ऑरेंज के बनाए। अब ब्लू को हम आगे लाएंगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए, ये देखिए अब हम दो फंदे इस साइड में ऊपर को ले आते हुए ऑरेंज के, एक फंदा यहाँ से ऑरेंज का इधर को करते हुए, एक यहाँ से ऐड करते हुए लास्ट के दो फंदे यहाँ पे ब्लू रह जाएंगे, एक फंदा यहाँ पे रह जाएगा, जब मैं दिखाऊंगी आपको। ये देखिए इस तरह से दो दो फंदे हम ऊपर को करते हुए एक एक फंदा यहाँ से ऑरेंज, एक फंदा यहाँ से लेते हुए यहाँ तक हम पहुँच गए हैं। लास्ट में हमारे पास दो फंदे ब्लू बचे, एक फंदा ऑरेंज बचा है। तो अब देखिए हम इस रो में सभी फंदे इसी कलर से बना लेंगे। ये देखिए ऐसे लास्ट तक पूरी रो हम इस ऑरेंज कलर से बुन लेंगे, जैसे हमने स्टार्टिंग में बुना है, फंदे डाले हैं उसी तरीके से। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से यहाँ तक बना लिया मैंने। उसके बाद देखिए ग्रीन वाले भी हम इसी ऑरेंज कलर से ही बुनेंगे ऐसे। और देखिए यहाँ पे गैपिंग हो रही है तो एक फंदा हम यहाँ से लेंगे और एक यहाँ से लेंगे, इस वाले फंदे के साथ ऑरेंज के साथ ऐसे बना देंगे, ताकि ये फंदा भी बन गया। और यहाँ से हम ऐसे पूरी रो उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए, ये देखिए अब मेरे पास इस रो में पूरे 25 फंदे ऑरेंज कलर से आ गए हैं। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए एक कली बनके कंप्लीट हो गई। और देखिए अब हम यहाँ से फर्स्ट रो रिपीट करेंगे, तो हम थोड़ा सा आपको और बताएंगे। तो देखिए यहाँ से हम दो फंदे इस ऑरेंज कलर से बना लेंगे, जैसे हमने यहाँ पे ऑरेंज कलर ऐड किया था, सेम उसी तरीके से बनाना है आपको। एक और दो, दो बना लिए। उसके बाद अब आप देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह फंदे हमने बुने। अब देखिए ऑरेंज से पंद्रह फंदे बनाने के बाद हम यहाँ पे देखिए अब ग्रीन कलर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। ये देखिए एक फंदा बिना बुने छोड़ देंगे। सिलाई को हम इधर करेंगे और इसको हम उल्टा बुनेंगे इधर से। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए अब हम इसको इधर से क्रॉस कराएंगे, इसको ऐसे आगे लाएंगे। यहाँ से ये दूसरी कली स्टार्ट हो गई है। इस तरह से यहाँ पे जो जैसा है उसको वैसे ही बुन लेंगे। ये देखिए अब हम ऑरेंज को पीछे करेंगे ऐसे और ब्लू को आगे लाएंगे और दो फंदे हम ये ब्लू कलर से बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए इस तरह से अब दो दो फंदे हम इधर से करते हुए, एक एक फंदा इधर ग्रीन का करते हुए, और देखिए इस तरह से हम पूरा ये बना के कंप्लीट करेंगे। फिर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना के पूरा कंप्लीट कर लिया। और देखिए ये आठ फ्लावर पड़े हुए हैं यहाँ से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फ्लावर में कंप्लीट हो जाता है। और देखिए हाफ कली जब हमने स्टार्ट किया था तब ये बनी है, हाफ कली ये एंडिंग में बनी है। तो देखिए इसको हम ऐसे मिला के सिल देंगे तो ये पूरी कली कंप्लीट हो जाएगी। तो अब देखिए यहाँ से हमने ये रो उल्टे तरफ से यहाँ तक कंप्लीट की। अब हम इधर से इन फंदों को क्लोज करेंगे इस तरह से, दो का एक करते हुए क्लोज कर देंगे ऐसे। तो हम इनको लास्ट तक ऐसे ही करते जाएंगे। ये देखिए सभी फंदे मैंने क्लोज कर लिए। अब देखिए हम इसको ऐसे पलट लेंगे और ऊपर साइड से हम इसको सिल देंगे। ये देखिए यहाँ से अब हम इस तरह से। इसको हम यहाँ से मिलाते हुए सिलेंगे पूरा।
ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको सिल लिया। अब बीच में आप चाहें तो फ्लावर लगा सकते हैं या फिर यहाँ से ऐसे टक करके इसको बंद कर सकते हैं।